Aam Aadmi Party की मुश्किलें बढ़ती चली जा रही हैं। Aam Aadmi Party के कई नेता जेल जा चुके हैं और अब पार्टी के मुखिया Kejriwal कभी भी जेल जा सकते हैं। Kejriwal को भी मालूम है कि उनके लिए बचना मुश्किल हो गया है। यही वजह है कि लोकसभा चुनाव से पहले Kejriwal तिल मिलाए हुए हैं। दर्शकों, देश लोकसभा चुनाव के मुहाने पर खड़ा है। सभी दल अपने अपने स्टार प्रचारकों की लिस्ट जारी करने में लगे हैं, लेकिन देश की कथित सबसे कट्टर ईमानदार पार्टी Aam Aadmi Party के सामने स्टार प्रचारकों की कंगाली का संकट छा गया है, क्योंकि अपने आप को कट्टर ईमानदार नेता बताने वाले दल के दो बड़े नेता जो अभी तक स्टार प्रचारक रहे हैं, पार्टी के वो भ्रष्टाचार के मुकदमे के कारण जेल की हवा खा रहे हैं। Arvind Kejriwal खुद उस फहरिस्त में कभी भी शामिल हो सकते हैं। Kejriwal के सामने मुसीबत यह है कि उनके जेल जाने के बाद पार्टी लोकसभा चुनाव का प्रचार प्रसार कैसे करेगी। Aam Aadmi Party जो अपने आप को ईमानदार का बरगद बताती है, कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार का कैक्टस साबित हुई कथित तौर से, जिसके बाद Aam Aadmi Party लोकसभा चुनाव कैसे लड़ेगी ये तो आने वाला समय ही बताएगा। क्या है खबरी खबर, बताते हैं आपको इस रिपोर्ट में। Aam Aadmi Party के लिए ये लोकसभा चुनाव प्रचार के मामले में सबसे चुनौतीपूर्ण हो गया है। पिछले लोकसभा चुनाव तक पार्टी के पास जिन स्टार प्रचारकों की लंबी फेहरिस्त थी वो इस बार नहीं है। पार्टी के सबसे बड़े चेहरों में शामिल पूर्व उप मुख्यमंत्री Manish Sisodia और राज्यसभा सांसद Sanjay Singh जेल में हैं। खुद CM Kejriwal अब गिरफ्तारी का खतरा उन पर मंडरा रहा है। लगातार समन भेजा जा रहा है ईडी की तरफ से और Aam Aadmi Party में तनाव बढ़ा हुआ है। ऐसे में हालातों में Aam Aadmi Party फूंक फूंक कर कदम रख रही है। Aam Aadmi Party सभी आशंकाओं को देखते हुए आगे बढ़ रही है। हालांकि Aam Aadmi Party के पास Kejriwal के अलावा भगवंत मान, संदीप पाठक जैसे नेता मौजूद हैं जो चुनाव में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं। जमीनी स्थिति की बात की जाए तो आबकारी घोटाले मामले में Manish Sisodia और Sanjay Singh के जेल में होने के बाद Kejriwal चुनाव प्रचार में अकेले पड़ गए हैं। ईडी के समन और कोर्ट की टिप्पणी से Kejriwal की मुश्किलें भी बढ़ गई हैं। इससे भी पार्टी के सामने चुनौती है। इधर राघव चड्ढा पहले की तरह सक्रिय नहीं दिख रहे। भगवंत मान को लेकर Kejriwal दूसरे राज्यों में प्रचार करते रहे हैं। सीएम मान के लिए पंजाब में सभी सीटों पर चुनाव प्रचार की बड़ी जिम्मेदारी रहेगी। दे लेकर Aam Aadmi Party के पास दिल्ली में बचे हैं तो सिर्फ Kejriwal के अलावा आतिशी और सौरभ भारद्वाज जैसे नेता, जो दिल्ली की राजनीति से लेकर राष्ट्रीय मुद्दों तक हर मंच में आगे खड़े दिखाई देते हैं। पार्टी में संदीप पाठक का नाम ऐसा है जो पर्दे के सामने की जगह पर्दे के पीछे ज्यादा काम करते हैं। बहरहाल पिछले चुनावों की बात की जाए तो Aam Aadmi Party अभी तक दो लोकसभा चुनाव लड़ी है। 2014 और 2019 के बाद अब 2024 तीसरा चुनाव है। 2014 में Kejriwal स्वयं बनारस जाकर प्रधानमंत्री Narendra Modi के सामने चुनाव लड़ रहे थे, मगर हार जाने के बाद उन्होंने 2019 में लोकसभा चुनाव नहीं लड़ा। अगर हम 2014 के लोकसभा चुनावों का जिक्र करें तो अब Aam Aadmi Party भले ही राष्ट्रीय पार्टी बन गई है, मगर पार्टी के लिए चुनाव प्रचार करने वाले कई नेता पार्टी से बाहर हैं या फिर बाहर कर दिए गए हैं। इसमें बड़े नेताओं में अंतिम बार 2018 में पार्टी छोड़ने वाले नेता थे आशीष खेतान। इससे कुछ समय पहले ही Ashutosh ने Aam Aadmi Party छोड़ी थी। ये दोनों नेता विषय पर रिसर्च कर बात रखने वालों में से थे। इनकी बात में गंभीरता होती थी और लोग इनकी बात को ध्यान से सुनते भी थे। Kumar Vishwas भी Aam Aadmi Party से दूरी बना चुके हैं। ऐसे में 2024 में लोकसभा चुनाव में Kejriwal अकेले पड़ गए हैं। वहीं Congress से गठबंधन के बाद दिल्ली में हार देखकर Kejriwal झल्लाए हुए हैं, तभी तो वो उलजलूल बयान दे रहे हैं। अपनी हार देखकर Kejriwal ने महिलाओं से कहा कि इस बार वोट Aam Aadmi Party को ही करना और अगर आपका पति ज्यादा Modi Modi करे तो उन्हें रात में खाना मत देना। अब Kejriwal के इस बयान से आप ही समझ सकते हैं कि Kejriwal भी जानते हैं कि Modi की लहर नहीं सुनामी चल रही है। यही वजह है कि प्रधानमंत्री Modi के पक्ष माहौल देखकर Kejriwal हताश होकर ऐसे बयान दे रहे हैं।
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।